ऑलराइट लेडीज एंड जेंटलमैन, ये है मंडे के लिए पूरा Trade Setup. काफी सारी चीजें हैं चर्चा करने को। इस पूरे Trade Setup को ताकि आपको आसानी से समझ में आए, मैंने तीन भागों में डिवाइड किया है। आपको क्लैरिटी भी मिल जाएगी कि इस वीडियो में आगे हम लोग क्या-क्या चर्चा करेंगे। सबसे पहला सेक्शन जो ब्लू लाइन में आपको देखने को मिल रहा है, ये है मार्केट की एनालिसिस, जिसके ऊपर हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। आज हमें दो बड़ी खबरों पे फोकस करना है। इनफैक्ट बड़ी खबर सिर्फ एक ही है, जो कि मैंने न्यूज इन फोकस पे लिखा है। अडानी की कहानी अभी भी चल रही है, उसको मैं डिटेल में समझाऊंगा कि हुआ क्या है, क्यों इतनी सारी चर्चाएं हो रही हैं, सारी चीजें डिटेल में जाएंगे। उसके अलावा ट्रेड टेक अवे में जो हम लोग Nifty, Banknifty की टेक्निकल, ऑप्शन चेन, ये सारी चीजों से जो उसकी समरी निकालते हैं उसकी डिटेल करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो एनालिसिस करने के बाद ये रेड लाइन में जो हम लोग बेसिकली एक्शन लेंगे वो यहाँ पे लिखा है। यानी Trading Strategy क्या होगी, सिर्फ ज्ञान लेने से फायदा नहीं है, नीचे अगर हम लोग उसके ऊपर एक्शन लेना चाहें तो क्या ले सकते हैं, ये मैं अपनी ओपिनियन आपको यहाँ पे बताऊंगा। रेड कलर है तो आप समझ सकते हो, ये कलर ग्रीन होता तो क्या होता तो आप समझ सकते हो। तो एक इंडिकेशन देने का मैंने प्रयास किया है, इसीलिए आज की हेडलाइन भी रेड कलर में है। और उसके बाद लास्ट में मैंने आपके लिए लेवल्स निकाल के दिए हैं। ये लेवल्स नीचे जो लिखे हुए हैं वो सपोर्ट के लेवल है, ऊपर जो लिखे हुए हैं वो रेजिस्टेंस के लेवल है। तो बिल्कुल क्लियरली मैंने ये पूरा Trade Setup, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, डिफाइन कर दिया है। आज एक और चीज है, आज हो सकता हो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो क्योंकि आज चीजें बहुत सारी है डिस्कस करने को। सबसे पहले हम लोग अडानी की कहानी से शुरुआत करेंगे। और एक और चीज है कि नीचे आपको टाइम स्टैंप मिल जाएंगे अगर आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे जंप करना चाहते हो। फॉर एग्जांपल आप बैंक निफ्टी की टेक्निकल देखना चाहते हो तो आप टाइम स्टैंप का नीचे यूज कर सकते हो। वीडियो में मैं यहाँ पे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन के माध्यम से। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला, सबसे बड़ा टॉपिक जो इस वीकेंड पे आग लगा के रखा है वो है अडानी में हुआ क्या है। ये मैं डायरेक्टली वो नोटिस या नोटिफिकेशन से मैं पढ़ के बताऊंगा जो कि अडानी ने आपके एक्सचेंजेस में फाइल किया है। यहाँ पे बिल्कुल सिंपल शब्दों में मैं आपको बताऊं, मैंने आप देख सकते हो सब जगह पे हाईलाइट कर लिया है और मैंने इसको पढ़ने का प्रयास किया है। तो बेसिकली हुआ क्या है, इनके ऑडिटर हैं। ऑडिटर क्या होते हैं? ऑडिटर बेसिकली जो आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ते हो ना, बैलेंस शीट पढ़ते हो, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट पढ़ते हो, उसको कोई एक ऑर्गेनाइजेशन होती है जो वेरीफाई करती है कि ये सारी चीजें जो लिखी गई है, अगर अडानी जी कहते हैं कि मैंने हजार करोड़ का प्रॉफिट किया है तो क्या उन्होंने सच में किया है, उसको वेरीफाई करने का कार्य करती है। फाइनेंस के टर्म में उनको कहते हैं ऑडिटर। तो आप बिल, बिल्कुल डिटेल में जा रहा हूं, मैं जानता हूं आप सबको पता है ऑडिटर क्या है, लेकिन फिर भी मेरा जो फोकस है वो बिल्कुल ग्राउंड लेवल से एक्सप्लेन करने का है। तो उनके जो ऑडिटर थे डेलॉइट, उन्होंने, और ये डेलॉइट बहुत बड़े ऑडिटर हैं, one of the biggest auditors हैं वर्ल्ड में, उन्होंने रिजाइन कर दिया है, यानी रेजिग्नेशन दे दिया है। कभी भी अगर आपकी किसी भी लिस्टेड कंपनी में ऑडिटर रिजाइन करता है तो उसका जो कारण होता है ना रेजिग्नेशन का, वो फाइल करना मैंडेटरी है। ये सेबी के कानूनों के अधिनियम है कि आपको बताना ही बताना है। तो क्वेश्चन है कि डेलॉइट ने क्यों किया है यहाँ पे रेजिग्नेशन। अच्छा, रेजिग्नेशन का जो कारण डेलॉइट ने दिया है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। उन्होंने बोला है कि हमारे पास पूरी इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच रही है जिसके माध्यम से हम बिल्कुल कॉन्फिडेंटली कह सकें कि जो सारी इंफॉर्मेशन आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट में देख रहे हो ये सत्य है या नहीं, और इस आधार पर ऑडिटर ने यहाँ पे रेजिग्नेशन दिया है। इसको मैं थोड़ा डिटेल में समझाता हूं। आप जानते हो अडानी एक बहुत बड़ा ग्रुप है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अडानी है तो अडानी के अंदर बहुत सारी कंपनी है। अडानी एंटरप्राइज आप जानते हो इसके पेरेंट कंपनी है, सबसे बड़ी कंपनी है, उसके अंदर Adani port, Adani green energy, ये सारी चीजें आती है। अब उनकी भी खूब सारी सब्सिडरीज हैं, यानी एक नेटवर्क है कंपनियों का, एक माया जाल है कंपनियों का इस तरह से। अब डेलॉइट का कहना है कि देखो बॉस, मैं तो ऑडिटर हूं अडानी पोर्ट्स का, ठीक है, लेकिन अडानी पोर्ट्स की जब मैं ऑडिटिंग कर रहा था तो कुछ ऐसे ट्रांजैक्शन में मुझे देखने को मिले जो कि हो सकता हूं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस हों। अब रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन क्या होता है? देखो अडानी ग्रुप में बहुत सारी कंपनी है। जब एक ग्रुप की कंपनी, फॉर एग्जांपल उदाहरण दे रहा हूं कि मान लीजिए अडानी पावर बिजनेस करती है अडानी ट्रांसमिशन के साथ, तो ये एक ग्रुप कंपनी के बीच का ट्रांजैक्शन है जिसे हम कहते हैं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन। डिलॉइट का कहना है कि यहां पे हो सकता हो कुछ रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस किए गए हों। अब क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ अडानी पोर्ट्स के ऑडिटर हैं तो हम पूरी क्लैरिटी के साथ कह नहीं सकते हैं कि ये जो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है वो सही में है या नहीं है, जो आप बात कह रहे हो वो सत्य है या नहीं है। इसका उदाहरण उन्होंने दिया है। अच्छा, इतनी सारी चर्चा इनके ऑडिटर के रेजिग्नेशन पे क्यों हो रही है आपको पता है, क्योंकि ये सारी कहानी तब से लगातार चल रही है जब से हिंडनबर्ग ने अपनी शॉर्ट रिपोर्ट निकाली थी अडानी ग्रुप पे और बहुत भारी मात्रा में यहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी। और इस रिपोर्ट में भी जब डेलॉइट कह रहे हैं कि हम रेजिग्नेशन कर रहे हैं, वो भी सेम बात कह रहे हैं कि हम वेरीफाई नहीं कर पा रहे हैं कि ये जो शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग ने बात कही थी, इस रिपोर्ट में कहीं भी उन्होंने हिंडनबर्ग का नाम नहीं लिया है, लेकिन शॉर्ट सेलर रिपोर्ट करके लिखा हुआ है। जो बात उन्होंने कही है वो सही है या नहीं है। तो बेसिकली डेलॉइट ने रेजिग्नेशन इसी बेसिस पे दिया और वो कह रहे हैं कि भाई हम इस पछड़े में पड़ना नहीं चाहते, हमें समझ नहीं आ रहा है, वैसे भी इस पछड़े में बहुत लोग पड़े हुए हैं, आप जानते हो सेबी अपनी तरफ से पड़ी हुई है। दूसरी बात है, आप जानते हो कि सुप्रीम कोर्ट के आपके ऑब्जर्वेशन में एक कमेटी बनी हुई है छह मेंबर्स की, जो कि अडानी के शेयर्स को देख रही है और उस पर अपनी रिपोर्ट बना रही है। उसकी एक इंटरिम रिपोर्ट भी आ चुकी है जो कहती है कि ऐसा कोई भी घपला घोटाला अडानी में नहीं हुआ है, लेकिन वो इंटरिम रिपोर्ट थी। उसी रिपोर्ट के बाद आप देखोगे अडानी के सारे शेयर अच्छे खासे रिकवर हो चुके थे। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में जितना गिरे थे उसके बाद रिकवरी आ गई क्योंकि इंटरिम रिपोर्ट अच्छी आई है। लेकिन अब फिर से उनके ऑडिटर वही बात दोहरा रहे हैं जो कि आपके हिंडनबर्ग ने, जो कि शॉर्ट सेलर थे, उन्होंने कहा था, इसलिए ये चीजें खराब हैं। अगर आप इसको और डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ये रिपोर्ट है जो आपको अडानी ने एनएसई में फाइल किया है, पेज नंबर 10 पे इन्होंने बिल्कुल रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन जो मैं आपको समझा रहा था ना, वहां पे क्या हुआ है उसका पूरा उदाहरण दिया है। और सेम चीज ये बात आपके हिंडनबर्ग ने भी कही थी। हिंडनबर्ग ने खुले तौर पे आरोप लगाया था। डिलॉइट कह रही है कि हम इन आरोपों को नकार भी नहीं सकते और इनकी सत्यता को भी नहीं बता सकते, इसीलिए हम इस पछड़े में नहीं पड़ना चाहते और हम रिजाइन कर रहे हैं। ये चीज देखो बिल्कुल सिंपल शब्द में खराब है कंपनी के लिए, काफी खराब है, लेकिन इसकी वजह से शेयर कितना ऊपर या नीचे जाएगा इसका अंदेशा लगाना मुश्किल है क्योंकि ये ऑपरेटर्स पे डिपेंड करता है। अडानी पोर्ट्स को अगर आप देखोगे, अडानी पोर्ट्स एंड एसईजी को पिछले तीन हफ्तों में मैंने देखा है कि अडानी की सारी ग्रुप कंपनियों में सबसे तेजी से सबसे ज्यादा रिटर्न देने वाली कंपनी अडानी पोर्ट थी। पिछले तीन हफ्ते में अगर आप देखोगे तो इस कंपनी ने लगभग 10% के आसपास रिटर्न दिए हैं तीन हफ्तों के अंदर। अब इस टाइप की रिपोर्ट डेफिनेटली प्रेशर बनाती है। अगर आप मुझसे पूछो सिर्फ रिपोर्ट के बारे में कि डिलॉइट ने आपका रिजाइन कर दिया है, क्या इसकी वजह से बहुत बड़ी गिरावट आनी चाहिए, मेरा आंसर होगा नहीं, सिर्फ इसकी वजह से नहीं आएगी। बिल्कुल सिंपल समझो क्यों इसकी वजह से नहीं आएगी, क्योंकि इसमें सेम बात कही गई है जो हिंडनबर्ग कह चुके हैं और बाजार एक ही खबर पे दो बार कभी भी रिएक्ट नहीं करता है उतनी ही बड़ी। मान लो उस समय पांच परसेंट गिरा था तो इस बार तीन दो परसेंट गिरेगा। लेकिन यहाँ पे दिक्कत क्या है अडानी पोर्ट्स एंड एसईजी के साथ? यहाँ पे दिक्कत है कि पिछले एक महीने के अंदर इसने बहुत जबरदस्त रिटर्न दिए हैं। तो अगर आप ऑपरेटर हो जिसने बड़ा पैसा बनाया है पिछले एक महीने के अंदर, तो क्या आप इस शेयर को डंप नहीं करना चाहोगे? तो रियल खतरा ये नहीं है कि डिलॉइट ने रिजाइन किया है, रियल खतरा है कि इस खबर के बाद, रेजिग्नेशन के बाद जो आपका शेयर इतना जबरदस्त रिकवरी दिया था वो अब सस्टेन नहीं कर पाएगा और डेफिनेटली यहां पे आपको गिरावट देखने को मिलेगी। क्लियरली कितनी मिलेगी ये हम लोग कल देखेंगे, बट उम्मीद करता हूं ये पूरी खबर आपको समझ में आ गई हो और बिल्कुल डिटेल में समझ में आ गई हो। अगर इसके बाद भी आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ईमेल के माध्यम से पूछ सकते हो, मैं आपका आंसर करने का प्रयास करूंगा। हो सकता हो कल के वीडियो में वीडियो के माध्यम से आंसर करूं। ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। अब इसके बाद आइए बाजार पे थोड़ा फोकस करते हैं। ये सबसे बड़ी खबर थी अडानी की, और अडानी की खबर आप समझ चुके हो। इसके बाद जो दूसरी बड़ी खबर है वो भारत का कल इन्फ्लेशन डेटा आना है। डब्ल्यूपीआई सीपीआई दोनों इन्फ्लेशन डेटा आना है। सीपीआई इन्फ्लेशन जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आई थिंक बाजार बंद होने के बाद आएगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कल छुट्टी भी है, मतलब कल खुलेगा चौदह को, फिर पंद्रह को छुट्टी हो जाएगी, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम लोग सीधे बाजार पे फोकस करते हैं। न्यूज इन फोकस हमने कवर कर लिया है, अब बाजार पे फोकस करते हैं। जो लास्ट फ्राइडे को ट्रेडिंग सेशन था वहां से मेरा क्या टेक अवे था, और मैंने उस समय फ्राइडे को वीडियो इसलिए नहीं निकाला क्योंकि आप कह रहे थे बड़े दिनों से कि सारे डेटा के साथ बनाओ, मतलब एफआईआई का भी डेटा आ जाए उसके बाद ही आप बनाओ, तो मैंने इसीलिए थोड़ा सा वेट किया। ट्रेड टेक अवे क्या है? टेक्निकली आपने देखा, हमने देखा कि निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में बेरिश फॉर्मेशन हुआ है। मैं यहां पे चाहूंगा कि आपको लास्ट अपने फ्राइडे के सेटअप पे लेके जाऊं और जो सबसे बड़ी बात हम लोग ने वहां पे कही थी जरा उस पे फोकस करिए आप। यहां पे हम लोग ने बोला था कि निफ्टी को डिफेंड करना पड़ेगा उन्नीस पांच सौ, बैंक निफ्टी को डिफेंड करना पड़ेगा चवालीस पांच सौ का। दूसरी बात है, चौथे पॉइंट पे हम लोग ने ग्यारह अगस्त को यानी दस अगस्त को ये वीडियो आया था, वहां पे लिखा था क्लोजिंग अगर बैंक निफ्टी की चवालीस पांच सौ के नीचे हो जाती है तो वो काफी खराब होगा बैंक निफ्टी के लिए। ये हम लोग ने दस अगस्त को कहा था और अब आप देख सकते हो कि डेफिनेटली क्लोजिंग आपकी चवालीस पांच सौ के नीचे हो गई है। इसकी वजह से क्या खराब हुआ है वो जब हम लोग टेक्निकल में जाएंगे स्ट्रक्चर में आपको बताऊंगा। Basically head and shoulder pattern का ब्रेकडाउन हो गया है। दूसरा टेक ओवर क्या है, अगर आप ऑप्शन का डेटा भी देखोगे तो निगेटिव साइड पे है, लेकिन अब मैं चर्चा करना चाहूंगा एफआईआई की डेटा की। एफआईआई का डेटा थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, मैं बताता हूं क्यों। एफआईआई का डेटा अगर आप स्टॉक्स में देखोगे बहुत निगेटिव है, मतलब अतः निगेटिव है, लेकिन इंडेक्स का डेटा हल्का सा न्यूट्रल के साइड पे, न्यूट्रल टू निगेटिव कहूंगा। पूछो क्यों, आइए दिखाता हूं। यह है ग्यारह अगस्त का डेटा। सबसे पहले स्टॉक के डेटा पे फोकस करो।
मुझे लगता है कि यहाँ पे मेरा जो कैमरा है ना वो आपको थोड़ा सा परेशान कर रहा होगा, तो मैं थोड़ी देर के लिए कैमरा बंद कर देता हूं। यहाँ पे आप सबसे पहले कैश के डेटा पे फोकस करिए। यहाँ पे आप देख सकते हो 3000 करोड़ की कैश में बिकवाली है, बहुत जबरदस्त बिकवाली है, काफी खराब आंकड़ा है ये। दूसरी बात है, सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप स्टॉक फ्यूचर में बिकवाली देखोगे तो 1600 करोड़ की बिकवाली है, तो सिर्फ स्टॉक की बिकवाली जोड़ दोगे तो 4600 करोड़ से अधिक बिकवाली। इसीलिए कह रहा हूं स्टॉक का डेटा बहुत खराब है। डेफिनेटली आप कहोगे स्टॉक का डेटा इंडेक्स पे प्रेशर बनाता है, जो कि बात 100% सही है और मैं एग्री करता हूं। सिर्फ इंडेक्स का डेटा देखोगे तो उतना बुरा नहीं है। इंडेक्स फ्यूचर में सिर्फ और सिर्फ 100 करोड़ के आसपास की बिकवाली है, जो कि कुछ भी नहीं है। और ऑप्शन का डेटा भी खराब नहीं है, इनफैक्ट न्यूट्रल से पॉजिटिव है ऑप्शन का डेटा जो कल का था। बट ओवरऑल अगर पूरी पिक्चर मैं आपको बताऊं तो डेफिनेटली एफआई का डेटा निगेटिव है। यहां पे आप देख सकते हो, इसको मैंने ग्राफिकल फॉर्मेट में डेरिवेटिव डेटा को कन्वर्ट कर दिया है। आप देख सकते हो कि एक बार जब मंथली एक्सपायरी के बाद ये निगेटिव आया और अगस्त के महीने में ही आया, उसके बाद आप देख सकते हो लगातार निगेटिव चल रहा है और इस समय निगेटिव लगभग छत्तीस हजार कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हैं आपके फ्यूचर में निगेटिव। तो खराब तो है एफआईआई का डेटा, बट स्टॉक में और ज्यादा बिकवाली हो रही है, जो कि थोड़ा ज्यादा दिक्कत करती है लंबे समय में। मतलब ये आपकी डायरेक्शनल बिकवाली होती है। ऑप्शन का क्या है, ऑप्शन का डेटा खत्म हो जाता है फ्राइडे को या मंथली एक्सपायरी पे, वो फिर से नए डेटा बनते हैं। बट स्टॉक की बिकवाली जो होती है वो आपकी डायरेक्शनल होती है। तो ये डायरेक्शनल बिकवाली आपको समझना है, इसके बेसिस पे आप एक दिन का ट्रेड नहीं करते हो, इसके बेसिस पे आप पोजिशनल ट्रेडिंग करते हो। इस सिर्फ कैश का अगर आप स्टॉक्स का डेटा देख रहे हो तो किस डेटा को किस टाइप की ट्रेडिंग में यूज करना चाहिए वो भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने थोड़ा समय लेके इसको एक्सप्लेन किया है। अब मैं डिटेल में चलता हूं, सारी चीजें जो मैंने यहाँ पे समरी में बताई उसको डिटेल में एक्सप्लेन करता हूं, उसके बाद मैं आपको स्ट्रेटजी बिल्कुल क्लियरली बताऊंगा। अच्छा, कई लोग हो सकता हो सोचते हो कि मैं इतना बड़ा वीडियो क्यों बना रहा हूं, सीधे बता दूं कि क्या करना है क्या नहीं करना है। यार देखो, बिल्कुल क्लियरली आपको फेस टू फेस बताता हूं, मेरा इस चैनल से ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि मैं आपको बताऊं आप क्या करो, मेरा नहीं है। मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि किस टाइप से एनालिसिस की जाती है ताकि रिटेलर भी एनालिसिस पे ज्यादा फोकस करे। वरना क्या है, सी ले लो, पी ले लो, ऊपर चला जाए नीचे चला जाए। मेरा फोकस ज्यादा है कि आप समझो कि एनालिसिस का एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है, एक ट्रेड का सेटअप बनाना होता है और वो Trade Setup देने का काम मैं करना चाहता हूं। और मेरा ऑब्जेक्टिव इससे ही है कि एक समय पे आपको मेरी जरूरत पड़े ही ना, आप खुद भी ट्रेड कर सको। उम्मीद करता हूं कई लोग अभी भी करते हो। आइए डिटेल में चलते हैं। पूरी क्लियरली विजन बता दिया कि जो विजन है मेरा इस चैनल से।
सबसे पहले मैं आपको टेक्निकल पे ले चलना चाहता हूं। निफ्टी के केस में कल एक बेयरिश मारूबोजो, ये कैंडल कौन सी है? बेयरिश मारूबोजो है, काफी निगेटिव कैंडल होती है और ये निगेटिव बेयरिश मारूबोजो के साथ इसने उन्नीस पांच सौ को ब्रेक किया है, तो इसका सिग्निफिकेंस काफी ज्यादा है। बस इसका सिग्निफिकेंस थोड़ा इसलिए कम हो जाता है क्योंकि उतने वॉल्यूम नहीं थे आपके स्पॉट में जितने होने चाहिए थे। अगर इसमें थोड़ी सी कुछ कमी रह गई है तो सिर्फ यही कमी है कि वॉल्यूम उतने नहीं है। अच्छा, वॉल्यूम के लिए एक बार फ्यूचर का चार्ट भी देख लेते हैं। फ्यूचर में भी आप देखोगे वॉल्यूम कम ही है। इसके अलावा आप देखोगे कि डेफिनेटली उन्नीस पाँच सौ के नीचे जो इसकी एक सपोर्ट थी, यहाँ पे आप देख सकते हो, उसको इसने ब्रेक किया है। अब नीचे आपका नेक्स्ट जो बड़ा सपोर्ट है वो उन्नीस तीन सौ के आसपास का है, जो आप देख सकते हो लगभग कुछ दिन पहले ही तीन अगस्त को उन्नीस तीन सौ को ही इसने डिफेंड किया था। दूसरी बात है, अगर आप और थोड़े से सपोर्ट खोजना चाहते हो तो I think 50 day moving average भी एग्जिस्ट करती है उन्नीस दो सौ पचास के आसपास, और उन्नीस एक सौ पचास के आसपास एक ट्रेंड लाइन एग्जिस्ट करती है जो कि सपोर्ट जैसे काम करेगी। और अगर मैं जूम आउट कर दूं, ये ट्रेंड लाइन आपकी कहां से चल रही है? ये चल रही है आपकी ट्रेंड लाइन तीन साल से आपके वायरस के लो से। तो नीचे सपोर्ट तो जरूर है, एटलीस्ट निफ्टी में सपोर्ट है उन्नीस तीन सौ, उन्नीस दो सौ पचास, उन्नीस एक सौ पचास, ये तीन सपोर्ट आपके नीचे के साइड निकल के आते हैं टेक्निकल से ही। अर्ली टाइम फ्रेम पे भी देखोगे तो डेफिनेटली निगेटिव फॉर्मेशन आपको देखने को मिल रहा है। यहां से मैं आपको ऑप्शन चेन में लेके जाना चाहता हूं। निफ्टी की ऑप्शन चेन जैसा मैंने कहा डेफिनेटली निगेटिव है। तो सबसे पहले मैं आपको रेजिस्टेंस की बात करूंगा। अगर आप 19 सबसे बड़ा रेजिस्टेंस पूछ रहे हो तो वो 19600 पे है। ये R2 और स्टार लगा रहा हूं क्योंकि सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है। यहाँ पे लगभग एक करोड़ कॉन्ट्रैक्ट के आसपास है, 40 लाख जुड़े हैं। सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट उन्नीस पांच सौ पे जुड़े हैं और टोटल कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे 82 लाख हैं। तो उन्नीस पांच सौ, उन्नीस छह सौ पूरी रेजिस्टेंस की जोन निकल के आती है और काफी ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट है यहाँ पे। नीचे सपोर्ट बहुत छोटी सी सपोर्ट है ऑप्शन चेन में उन्नीस चार सौ पे, और उसके नीचे ऑप्शन चेन में सपोर्ट नहीं है, इसीलिए टेक्निकल के माध्यम से मैंने आपके लिए सपोर्ट निकाल दिया। इन सब का यूज हम लोग स्ट्रेटजी और लेवल्स निकालते टाइम करेंगे। Put call ratio, put call ratio क्या है? यही ऑप्शन चेन के डेटा को पढ़ने का आसान तरीका, एक कॉन्ट्रा इंडिकेटर जैसे हम लोग उपयोग करते हैं। क्या यहां पे निफ्टी के केस में कर सकते हैं? आंसर है नहीं, क्योंकि पुट कॉल रेशियो 0.9 है जो कि हल्की सी बेरिश साइड पे है, लेकिन ओवरसोल्ड कहीं से भी नहीं है। एडवांस डिक्लाइन की बात करते हैं। फ्राइडे को डेफिनेटली सिर्फ निफ्टी पे दबाव नहीं था, आपके मिड कैप स्मॉल कैप सब जगह पे दबाव था। अगर आप ये सारी कंपनी जोड़ लोगे तो एनएसई में 1850 के आसपास कंपनी है। फ्राइडे को जब एक कंपनी बढ़ रही थी ना, उसके सामने दो कंपनियां गिर रही थी, तो आप समझ सकते हो किस टाइप का दबाव था पूरे ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट में।
nifty 50 में भी ये दबाव आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि 11 शेयर ऊपर थे और लगभग 39 शेयर नीचे ट्रेड कर रहे थे। अगर हम लोग वॉलेटिलिटी इंडेक्स की बात करें यहाँ पे तो ज्यादा कोई बदलाव नहीं आया। वॉलेटिलिटी इंडेक्स लगभग एक परसेंट बढ़ा है और 11.5 पे बैठा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बैंक निफ्टी पे चलते हैं। बैंक निफ्टी वो एक इंडेक्स है जिसमें प्रेशर ज्यादा है, दबाव ज्यादा है। और ये लाइव स्ट्रीम के समय आपने जब सवाल पूछा था, ये बड़ी सी रेड ट्रेंड लाइन आप जान रहे हो, ये जहां से तेजी शुरू हुई थी वहां से मैंने बनाई थी। जब ब्रेक हुआ था तभी मैंने बोला था कि इसका स्ट्रक्चर अब खराब हो चुका है बैंक निफ्टी का। और अब मैं रिपीट करता हूं, बैंक निफ्टी का स्ट्रक्चर थोड़ा और ज्यादा खराब हो चुका है, और ज्यादा खराब। क्यों? सबसे पहले जो कैंडल बनी थी फ्राइडे के सेशन में वो एक बेरिश मारूबोजो थी, डेफिनेटली एवरेज से कम वॉल्यूम पे थी, लेकिन सिर्फ इतना ही प्रॉब्लम नहीं है, इसने बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट 44,500 को ब्रेक कर दिया। ये सपोर्ट को बचाना बहुत ज्यादा जरूरी था, ब्रेक कर दिया। और आप क्लियरली देख सकते हो डेली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे एक inverted head and shoulder pattern का ब्रेक डाउन हो रहा है, जो इसको और ज्यादा नीचे ले जा सकता है। ध्यान रखेगा एक चीज, ये डेली टाइम फ्रेम पे हो रहा है। इसका मतलब है जब ये फॉर्मेशन को आप ट्रेड करोगे तो जरूरी नहीं है कि एक दिन में जिस दिन आप शॉर्ट करो उसी दिन बाजार गिरे। ये डेली टाइम फ्रेम पे inverted head and shoulder pattern positional shorting opportunity आपको देता है। शब्द नोट करिएगा, पोजिशनल या स्विंग ट्रेडिंग के लिए। स्कैल्पिंग में इसका ज्यादा उपयोग नहीं है, लेकिन हाँ स्विंग और पोजिशनल के लिए है क्लियरली। आर्ली टाइम फ्रेम पे या वैसे हफ्ते की भी क्लोजिंग हो चुकी थी, तो वीकली भी आप फॉर्मेशन देखोगे तो निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में वीकली फॉर्मेशन भी निगेटिव है। यहाँ पे इसकी चर्चा हम लोग वैसे पहले कर चुके थे। आइए बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में आते हैं। बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन में कुछ बचा नहीं है, बिल्कुल क्लियर है। चवालीस हजार पांच सौ बड़ी रेजिस्टेंस बन चुकी है, पैंतीस लाख कॉन्ट्रैक्ट है, तेईस लाख कॉन्ट्रैक्ट जुड़े हैं। अच्छा, बैंक निफ्टी में वैसे कॉन्ट्रैक्ट ऐड ज्यादा हुए ही नहीं है, यानी पोजीशन बैंक निफ्टी में है नहीं ज्यादा, तो ज्यादा कुछ डिस्कस करने के लिए नहीं है। ऑप्शन चेन के हिसाब से भी कहीं बहुत बड़ा सपोर्ट निकल के नहीं आ रहा है बैंक निफ्टी में, रेजिस्टेंस निकल के आ रही है जो कि चवालीस हजार पांच सौ पे है। बैंक निफ्टी के पुट कॉल रेशियो प्लीज यहां पे ध्यान दीजिएगा। निफ्टी की पुट कॉल रेशियो हम लोग ने बोला कि ठीक है, कुछ चर्चा करने का नहीं है, बैंक निफ्टी में चर्चा करने का, ये 0.7 है, लोअर साइड पे है। आपका सवाल क्या ये ओवरसोल्ड है? नहीं है, लेकिन अगर एक तरफा बड़ा गैप डाउन हो जाता है जब आप चवालीस हजार के आसपास पहुंच जाते हो तो हो सकता हो ये ओवरसोल्ड हो जाए, तो ध्यान रखेगा। अच्छा, इसकी वजह से खतरा ये बढ़ता है कि अगर मान लीजिए गैप डाउन होता है चवालीस हजार के आसपास पहुंच जाती है तो ये ओवरसोल्ड हो जाएगी, तो वहां से एक बार जंप करने की आपको चांसेस बनते हैं जो कि आपको हो सकता है स्टॉप लॉस आउट कर दे। तो ट्रेड करने का तरीका यह है कि बाजार का स्ट्रक्चर खराब है, बैंक निफ्टी खराब है। बेस्ट चीज ये होगी कि अगर चवालीस हजार के आसपास या थोड़ा ऊपर चवालीस हजार पांच सौ के आसपास, क्योंकि put call ratio lower side पे है, मेरा फोकस होगा ये पुट कॉल रेशियो बढ़ जाए तब शॉर्ट करना, 0.91 के आसपास आ जाए तब शॉर्ट करना बेस्ट अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो ये कैसे हो सकता है, ये दो चीजें हो सकती हैं, अब मुझे नहीं पता क्या होगा, लेकिन इन दोनों में से कोई एक सिनेरियो होगा तो आपको शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। सिनेरियो नंबर वन, अगर बाजार खुलता है हल्का नीचे आता है और नीचे आके ऊपर बढ़ जाता है चवालीस हजार पांच सौ की तरफ, अगर ऊपर बढ़ता है इस लेवल पे आता है, पुट कॉल रेशियो आपकी थोड़ी मूव करेगी, 0.85, 0.91 की तरफ चली जाएगी, न्यूट्रल हो जाएगी, वहां से शॉर्ट कर सकते हैं। दूसरी बात है, अगर बहुत बड़ी गैप डाउन आती है, चवालीस हजार के आसपास आता है, तो एक बाउंस बैक देगा, फिर वो बाउंस बैक में आपकी पुट कॉल रेशियो करेक्ट हो जाएगी और फिर वहां से शॉर्ट करना है। तो आपको समझना है, पुट कॉल रेशियो पे ध्यान देना है बैंक निफ्टी को ट्रेड करते टाइम, ये आपको अपॉर्चुनिटी देगा एंट्री करने की और ये बताएगा कब एंट्री नहीं भी करनी है, तो इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा और इसीलिए मैंने इसको डिटेल में एक्सप्लेन किया। अच्छा, बैंक निफ्टी में एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना हुआ है, एडवांस डिक्लाइन बैंक निफ्टी का। देखो 12 शेयर हैं टोटल इस इंडेक्स में, 5 शेयर ऊपर थे और 7 शेयर नीचे थे, तो आपको न्यूट्रल देखने को मिल रहा है, बट न्यूट्रलिटी के बावजूद बैंक निफ्टी इतना ज्यादा गिरा है, ऐसा क्या हुआ? रीजन है पीएसयू सेक्टर बैंक्स, सरकारी बैंक। अगर आप सरकारी बैंक के इंडेक्स पे देखोगे तो ये लगभग सवा एक परसेंट तेजी में से, और जिस दिन आपका बैंक निफ्टी 0.8% गिरावट था, बहुत बड़ी डाइवर्जेंस निकल के आ रही है सरकारी और प्राइवेट बैंक में। आप कहोगे क्यों? और इसका एक ही आंसर है, हमारे prime minister PM Modi. <laughs> PM Modi साहब का आपकी सबने सुन लिया होगा और Instagram पे भी मैंने उसको डाला है, तो Instagram पे जो फॉलो करना चाहते हैं लिंक आपको मिल जाएगा। मैं थोड़े मीम बनाता हूं, तो अगर आप मीम में इंटरेस्टेड हो फॉलो कर सकते हो। पीएम मोदी ने कहा था ना यार, सरकारी सेक्टर पे फोकस करो, तो उनके उस स्टेटमेंट से ही सरकारी कंपनियों को थोड़ा सा आपको फोकस मिला है, और जिसके बाद आप देखोगे बैंक निफ्टी की प्राइवेट कंपनी बहुत ज्यादा गिरी है, लेकिन सरकारी कंपनियों ने समर्थन दिया है, सरकारी कंपनियों में गिरावट नहीं हुई है। यही रीजन है, उसके अलावा मुझे कोई रीजन नहीं पता है। आइए अब हम लोग बैंक निफ्टी की चर्चा कर चुके हैं, सीधे स्ट्रैटेजी पे आते हैं। स्ट्रैटेजी क्या होगी? स्ट्रैटेजी है निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों सेल ऑन राइज बन चुके हैं, बिल्कुल क्लियर सेल ऑन राइज है। दूसरी बात है, बैंक निफ्टी मैं बेचने के लिए ज्यादा प्रेफर करूंगा, ठीक है।
प्रेफरेंस का ये मतलब नहीं है कि बैंक निफ्टी हर दिन बहुत ज्यादा गिरेगा या ऐसा हो ही नहीं सकता कि बैंक निफ्टी निफ्टी को आउट परफॉर्म एक दो दिन ना करे। नहीं, मेरा जो अब ट्रेडिंग का फोकस है वो पोजिशनल से स्विंग ट्रेड पे है। इंट्राडे से ज्यादा अब मुझे स्विंग और पोजिशनल ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है निफ्टी बैंक निफ्टी में, और बैंक निफ्टी ज्यादा प्रेफर्ड है। क्या करूंगा? सेल ऑन राइज करूंगा। किस तरह से कर सकता हूं? मेरी प्रेफर्ड स्ट्रेटजी कोई बेयर स्प्रेड होगा। फॉर एग्जाम्पल इस महीने के अंत का बेयर पुट स्प्रेड बनाना, इस टाइप की स्ट्रेटजी मेरी प्रेफरेंस रहेगी। क्लियरली अब हम लोग स्ट्रेटजी अगर आपको क्लियर हो चुकी है कि मैं सेल ऑन राइज करूंगा, किस टाइप से यूज करूंगा, कौन से इंडेक्स में ज्यादा फोकस करूंगा और कितने टाइम फ्रेम पे करूंगा। कई लोग होते हैं जो स्कैल्पर्स होते हैं, वो छोटे ट्रेड करते हैं, फिर थोड़ी सी समस्या हो सकती है स्ट्रेटजी समझने, इसीलिए सारी चीजें यहाँ पे मैंने लिख दी है। अब मैं आपको लेवल बता देता हूं। ये जो सेल ऑन राइज है ना, ये मेरा व्यू है पोजिशनल का। अब आपका सवाल होगा कि कब मैं ये व्यू बदलूंगा, मतलब बाजार किसी को भी कभी भी गलत साबित कर सकता है। हो सकता हो बाजार में अचानक से कुछ अच्छा हो जाए, कुछ अच्छी खबर हो जाए, तो हम लोग ये व्यू बदलने को रेडी हैं, मतलब हम तो बाजार के हिसाब से चलते हैं। सवाल है कब ये सेल ऑन राइज का व्यू मैं बदलूंगा अब, और जब तक ऐसा नहीं होता तब तक लगातार सेल ऑन राइज का व्यू रहेगा मेरा बाजार पे। निफ्टी के केस में ये लेवल है उन्नीस छह सौ। जिस दिन उन्नीस छह सौ के ऊपर क्लोज हो जाता है तो मैं ये सेल ऑन राइज को अपना चेंज कर दूंगा। और बैंक निफ्टी जो कि मेरा फोकस है जिस इंडेक्स पे ज्यादा, वो लेवल निकल के आता है चवालीस हजार छह सौ का। जिस दिन बैंक निफ्टी चवालीस हजार छह सौ के ऊपर जाके क्लोजिंग कर देता है, उस दिन मैं बदलाव करूंगा अपने व्यू में, और मेरा व्यू है सेल ऑन राइज। जब तक ऐसा नहीं होता लगातार ये व्यू चलता रहेगा। प्लीज बिल्कुल क्लियरली है। अब थोड़ा से स्विंग ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी बन रही है। अब लेवल नीचे मान लो सेल ऑन राइज कर दिया है तो कौन से लेवल निकल के आते हैं ऊपर? देखो पहली रेजिस्टेंस के लेवल निकल के आती है उन्नीस पांच सौ, उन्नीस पांच सौ पच्चीस, लेकिन सबसे बढ़िया अब यहाँ आएगा नहीं आएगा I don't know, उन्नीस पांच सौ अस्सी से उन्नीस छह सौ बीस है, ये बहुत बढ़िया है, थोड़ी दूर है ऑब्वियसली, बट हाँ बेयर स्प्रेड्स बनाना है, मान लीजिए bear put spread August end का बनाना है, तो ऑब्वियसली एक तो स्प्रेड बना रहे हो सेफ्टी है, और आपकी स्टॉप लॉस भी स्प्रेड के हिसाब से ज्यादा दूर नहीं आती है, तो बढ़िया अपॉर्चुनिटी बन रही है इस समय। नीचे अब हम लोग को यह भी समझना है ना कि कहाँ पे सपोर्ट है, कहाँ पे बाजार एक बार रुक के थोड़ा सा जंप ले सकता है। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तो कहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करने के बारे में सोचना है। तो निफ्टी में तो काफी सारे सपोर्ट है नीचे। सबसे पहले बड़े सपोर्ट की बात करता हूं, उन्नीस चार सौ बहुत छोटा सपोर्ट है, मतलब ब्रेक करने में समय नहीं लेगा बाजार। लेकिन नीचे उन्नीस तीन सौ, से उन्नीस दो सौ पचास काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। क्यों बोल रहा हूं, एक्सप्लेन किया ही था, फिर से कर देता हूं। तीन अगस्त को ये लेवल लो बनाया आपने, क्लोजिंग आपने उन्नीस तीन सौ के नीचे नहीं दी है। अच्छा उन्नीस दो सौ पचास क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी डे मूविंग एवरेज की सपोर्ट एग्जिस्ट करती है। दूसरी बात है, अगर उन्नीस तीन सौ के नीचे क्लोज हो जाता है बाजार तो मेरी बेरिशनेस और बढ़ जाएगी निफ्टी पे भी। क्लियर है ना? बैंक निफ्टी ऊपर चवालीस हजार पांच सौ एक ही रेजिस्टेंस का बड़ा लेवल है और उन्नीस छह सौ का चवालीस हजार छह सौ के ऊपर क्लोज होगा तब जाके हम लोग अपनी स्ट्रेटजी को बदलने के बारे में सोचेंगे। नीचे कहां पे सपोर्ट है बैंक निफ्टी में, एक चीज ध्यान रखना, बैंक निफ्टी अपने माइनर सपोर्ट है, बहुत बड़ा सपोर्ट नहीं है, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट सपोर्ट है चवालीस दो सौ से चवालीस हजार, यानी चवालीस हजार के जितना पास पहुंचोगे वहां पे एक सपोर्ट एग्जिस्ट करती है। दूसरी बात है, बैंक निफ्टी के पुट कॉल रेशियो मत भूलना 0.7 है। अगर ये चवालीस हजार के आसपास आती है तो और कम हो जाएगी, तो हो सकता हो एक बार छोटी सी आपको वहां से रिकवरी देखने को मिले, ठीक है। तो इसलिए आपको पहले से सावधान कर रहा हूं कि कहीं आप छोटा सा सौ पॉइंट का मूव आ जाए, डेढ़ सौ पॉइंट का मूव आ जाए, आप स्टॉप लॉस आउट ना हो जाओ। इसीलिए हम लोग स्प्रेड्स को प्रेफर करते हैं और ये डेटा भी बिल्कुल क्लियरली देख रहे हैं। नीचे एक और चीज है, अगर आप देखोगे दूसरा सपोर्ट तो तिरालीस पांच सौ है, इसीलिए मेरा बैंक निफ्टी पे शॉर्टिंग के लिए ज्यादा फोकस है। क्यों? क्योंकि अगर एक बार चवालीस हजार ब्रेक हो जाता है ना तो बैंक निफ्टी में नीचे सपोर्ट सीधे फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड पे निकल के आता है, उसके पहले कोई मेजर सपोर्ट है ही नहीं। तो आप देख रहे हो ना, ऑलमोस्ट 300-400 पॉइंट का फ्री फॉल मिलके आता है बैंक निफ्टी में, इसीलिए बैंक निफ्टी काफी ज्यादा कमजोर है। निफ्टी में कमजोरी और बढ़ जाएगी उन्नीस तीन सौ के नीचे, हेड एंड शोल्डर का ब्रेकडाउन हो जाएगा बैंक निफ्टी में, निफ्टी में जो कि बैंक निफ्टी में हो चुका है। थोड़ा लंबा वीडियो होगा बट जानते ही हो ना, हफ्ते की पूरी इंफॉर्मेशन इसमें इंक्लूड करनी थी।